Hello everyone, welcome to Star IQ। प्यारे बच्चों, ये वीडियो हरियाणवी संस्कृति यानी कि Haryanvi Culture से रिलेटेड है। बहुत ही सिंपल सा और बहुत ही छोटा सा वीडियो है, लेकिन जितना छोटा है उतना ही मीनिंगफुल भी होने वाला है आपके लिए। तो आप लोग इसे मन लगा के सुनिएगा। इन फ्यूचर अगर किसी एग्जाम में HARYANA CULTURE से रिलेटेड कोई सवाल पूछा जाता है तो आप लोग उसे ठीक कर पाएंगे, ऐसा मेरा विश्वास है। तो आइए जान लेते हैं हम लोग, ये बहुत ही छोटे से बोलचाल के शब्द हम लोगों को सीखने हैं इसमें। जैसे एग्जाम से अभी थोड़े दिन पहले आप लोगों ने देखा होगा कि रेडियोग्राफर का या एग्जाम जो आपका पेपर गया था एक डेंटल हाइजीनिस्ट का, वीएलडीए का, तो वहां से इससे रिलेटेड मतलब थोड़ा संस्कृति या कल्चर से रिलेटेड सवाल थे एग्जाम में, उसी करके उसी के एवज में ये वीडियो मैं बना रहा हूं आपके लिए। लाइक पहला इसमें पॉइंट दे रखा है क्या, बरही यानी कि नेजू। इसका मतलब हमसे पूछे, ये सारे के सारे हरियाणा के, अ, कल्चर से रिलेटेड वर्ड हैं आपके। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कुएं से पानी खींचने की मोटी रस्सी जो होती है उसको नेजू कहते हैं या बरही कहा करते हैं। एक्चुअली ये सारे के सारे वर्ड जो है ना, ये शायद हमारे दादा दादी अगर जीवित है, नाना नानी अगर जीवित है तो शायद उनको बहुत अच्छे से ये आते होंगे। इवन कुछ है कि इनमें से वर्ड 80% तो हमारे पापा को भी आते होंगे, लेकिन हम लोग थोड़े से आधुनिक जमाने के हैं, इस करके हमारा इससे थोड़ा टच कम है। या जो बच्चे गांव से रहते हैं मेरे ख्याल से वो भी इनमें से बहुत सारे शब्द है वो जानते हैं। शहर वाले बच्चों का थोड़ा कम वास्ता पड़ा है। खैर फिर भी मैं आप लोगों को एक बार आर्ट एंड कल्चर के इंपॉर्टेंट और बहुत ही ईजी सा वीडियो है, ज़्यादा आपको इसमें दिमाग लगाना नहीं पड़ेगा, जल्दी ही सीख जाओगे। पेपर में आप लोग यहाँ से क्वेश्चन ठीक कर पाओगे। क्वेश्चन कैसे पूछा जा सकता है सर? क्वेश्चन आपका बनेगा कुएं से पानी खींचने की मोटी रस्सी को इनमें से क्या कहते हैं। तो आंसर में आप लोगों को जैसे चार ऑप्शन दे देंगे तो आंसर में आपको नेजू या बरही चूज करना होगा। ऐसा ही एक वर्ड है दो घड़। दो घड़ का मतलब होता है सिर पर ऊपर नीचे एक साथ दो घड़े। ये आप लोगों ने कई सारे हरियाणवी गानों में सुना होगा, दो घड़, अ, ऐसे कुछ करके वर्ड कई बार आया है हरियाणवी गानों के अंदर। तो सिर के, अ, ऊपर आप लोगों ने दो घड़े, ये Haryanvi Culture में जब आप लोगों ने कभी स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी के दौरान ऐसे डांस देखे होंगे तो वहां पे भी दो घड़े ऊपर उठा के लड़कियां काफी सारे डांस करती हैं इसमें, ठीक है। पनिहारन ये तो बहुत अच्छे से पता है, कुएं से पानी लाने वाली औरतें पनिहारन कहलाती है। पनघट भी बहुत अच्छे से पता है, ऐसी सार्वजनिक जगह या कुआं आज के जमाने में तो नहीं है, लेकिन पहले ऐसे होता था जहां से पीने का पानी लिया जाता था। सूड़, ये वर्ड भी आप लोग अगर गांव से संबंधित है तो पक्का आपको पता होगा। पहले क्या होता था कि इतने अच्छे से, अ, जमीन नहीं होती थी जिनमें पानी लगता था। आजकल तो खैर फिर भी कहीं ना कहीं कोशिश कर ली जाती है कि फवारा सिस्टम लगा दिया या और कर दिया। तो पहले ऐसे होता था कि मानसून से पहले खेतों में सूड़ करने जाते थे। सूड़ करने का मतलब होता है कि खेतों के अंदर जो खरपतवार है, यानी कि कुछ घास है, कुछ बुई है और है, खेत को साफ करना ही सूड़ कहलाता है। तो खेत में हल चलाने से पहले या कोई बीज बोने से पहले खेत को जो साफ किया जाता था उसको सूड़ कहते हैं।
न्याणा, ये भी शायद आप लोगों को बहुत अच्छे से पता होगा। गाय का दूध निकालने के पूर्व उसके पिछले पैरों पे बांधने का रस्सा, गाय को दूध निकालते टाइम में आपने देखा होगा ना कि गाय के पाँव में एक रस्सा सा बांध देते हैं, उसको न्याणा कहते हैं। नेता, ठीक है ना, नेता, ये भी शायद आप अच्छे से जानते हो। हाथ से दूध बिलोने की राई को घुमाने वाला रस्सा, उसको नेता कहते हैं। आपने देखा होगा ना, जुर्र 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 ऐसे आवाज आती थी। और पहले हमारी दादी या इवन गांव से संबंधित हो तो आज भी आपने मम्मी को भी देखा होगा शायद। आजकल तो खैर मशीनें आ गई है तो कौन इनसे मत्था मारे, ठीक है ना। नांगला, नांगला क्या है सर? रई को सीधी रखने के लिए डाले जाने वाले दो रस्से जो होते हैं। एक्चुअली जब आप लोग वो दही को बिलोते हैं तब वो जो बीच में आपकी जो रई होती है या जिसको मधानी कहते हैं, उसको सीधी रखने के लिए जो दो रस्से होते हैं उसको नांगला कहते हैं हम लोग। कडावनी, इसका तो दूध बहुत टेस्टी होता है यार, ठीक है ना, बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। और ये तो आजकल खैर धीरे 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 समाप्त होती जा रही है। कुछ लोग गांव में आज इसका यूज़ कर ही रहे हैं। हारे में दूध गर्म करने का एक मटका जो होता है उसको आप लोग कडावनी कहने वाले हो, ठीक है। और बिलोवना या बिलोवनी, ये एक छोटा सा मटका होता है जिसमें दूध बिलोया जाता है, जिसमें अभी मैं कह रहा था ना कि आपकी जो इस प्रकार की आवाज़ आती है, जर्र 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 ऐसे वो दही की सी आवाज़ आती है, उसको आप बिलोवना या बिलोवनी कहा करते हैं। तो ये वर्ड काफ़ी इंटरेस्टिंग है, मतलब कोई ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना पड़ रहा आपको इसमें। जमावनी, ये भी आपको पता होगा, दूध जमाने के लिए जमावनी, ठीक है ना, दूध जमाने का एक मटका जमावनी कह सकते हो। गिलड़ी, ठीक है, घी डालने का मिट्टी का पात्र, छोटा सा पात्र। आजकल तो खैर आप लोग घी डालने के लिए स्टील के बर्तन यूज करते हैं, लेकिन पहले मिट्टी के बर्तन में जो है घी डाले रखते थे, तो गिलड़ी कहते थे उसको। जामन तो अच्छे से पता ही है, ठीक है ना, दूध जमाने के लिए थोड़ी सी जो छाछ होती है उसको जामन कहते हैं हम लोग, ठीक है। रई, ये तो मैंने बता ही दिया, लकड़ी के वो मधानी होती है जो दूध क्या कहते हैं, ये सॉरी दही बिलोने के लिए, दूध तो क्या कहेंगे हम लोग, दही बिलोने के लिए काम में लाई जाती है। हारी, ठीक है ना, कपड़े या घास से बना हुआ गोल घेरा होता है जिस पर गर्म बर्तन रखा जाता है। हारी होता है एक और एक हारा होता है। हारा जो होता है उसके अंदर तो मैंने बताया ना कडावनी रखते हैं आप, गोबर के कंडे या उपले जला के कुछ पकाने के रख देते हैं हम लोग, ठीक है। और हारी क्या होती है, कपड़े या घास का बना एक गोल घेरा होता है, इसमें गर्म बर्तन को ही रख दिया जाता है। अच्छा सर, बांट, चाट या बाखर। अब चाट आप लोग पहचान गए होंगे, जो पशुओं को पका के हम देते हैं ना, ठीक है ना, जैसे बिनौले हो गए, गवार हो गए, चने हो गए, खल होगी, ऐसी चीजें, तो इसको चाट तो पुकारते हो, बांट और बाखर वर्ड भी आप लोग याद कर लेना यहाँ से। अब गोसे, उपले, पाथिए, थेपड़ी, ये सारे वर्ड है, सिनोनियम है एक दूसरे के, कह दीजिएगा। गोबर के ही उपले होते हैं या कंडे होते हैं, इनको गोसे, उपले, पाथड़ी, थेपड़ी आप शायद ये बोलते भी हैं तो कोई मुश्किल नहीं है। कोठला, कोठला क्या है सर? कोठला है अनाज डालने का मिट्टी का एक बड़ा पात्र। आपको थोड़ी थोड़ी मुस्कुराहट आपके चेहरे पे होगी क्योंकि आपको लग रहा होगा कि सर ये क्या पढ़ा रहे हो भला आज, ये तो हमें पता ही है। हाँ, जो शहरों के बच्चे हैं उनको शायद थोड़ा सा कम पता होगा क्योंकि उनकी परवरिश इन सारे शब्दों के साथ में नहीं हुई है, ठीक है ना। वो तो hello hi hey dude hello babe इस तरीके से शब्दों में पले बड़े हैं, ठीक है। तो, तो उनके लिए ये वीडियो है। तो आपसे पेपर में पूछ लिया जाए कि अनाज डालने का मिट्टी का बड़ा पात्र जो है उसे क्या कहते हैं, तो आपको ऑप्शन में चूज करना होगा कोठला। ऐसे अगर कोठली पूछ लिया जाए तो अनाज डालने का मिट्टी का छोटा पात्र, अगर कोई बड़ा बर्तन है उसको कोठला कहेंगे, छोटा बर्तन है उसको कोठली कहेंगे हम लोग। कूप या बुंगा, कूप जानते होंगे आप लोग, ठीक है ना। कूप आजकल तो नहीं, राजस्थान में तो खैर अभी भी इसका यूज करते हैं। चारा डालने का जो सरकंडे से बनाया जाता था, कूप बनाते थे, जैसे तूड़ी वगैरह डालने के लिए कूप बनाते थे, या बुंगा जो होता है वो आपका कूप कहलाता है, या बुंगा भी कहते हैं उसे। मंजोली, मूंज की गठरी, ठीक है ना। मूंज जो होता है उसकी गठरी को मंजोली कहते हैं। और मूंज होता क्या है, सरकंडों का वह हिस्सा जिससे रस्सी बनाई जाती है उसको मूंज कहते हैं। मूंज की रस्सी आप लोगों ने बहुत अच्छे से सुनी होगी, ठीक है ना। ये पॉइंट आप लोग अच्छे से समझते होंगे। आ, मोगरी, मोगरी क्या है? मोगरी है मूंज फसल आदि को कूटने की मोटी लकड़ी, मतलब एक मोटी सी लकड़ी है जिससे जो यूं कहिएगा फसलों को कूट के उससे जो अन्न निकालने के लिए मोगरी का इस्तेमाल करते हैं। खाट तो अच्छे से पता ही है भैया, चारपाई होती है। पलाण, ये क्या होता है? गाड़ी में जोतने से पहले ऊंट की पीठ पे रखे जाने वाला लकड़ी का ढांचा, ये तो मैंने देखा हुआ है, ठीक है ना। पलाण आजकल शायद इसे बहुत कम आप लोगों ने नोटिस किया होगा, लेकिन फिर भी आप लोग राजस्थान वगैरह कोई ऐसा वीडियो देखिएगा जिसके अंदर ऊंट के ऊपर एक लकड़ी का ढांचा होता है, और वो एक्चुअली क्या होता है, उसको जोतने के लिए, हल वगैरह जोतने के लिए वो ऊंट की पीठ पे रखा जाता है, तो वो पलाण कहलाता है। कजावा, ऊंट की पीठ पे रखकर सामान ढो, जो ढोए जाता है उसे आप लोग कजावा भी कह सकते हैं, ठीक है ना। मतलब पलाना से अटैच कर देते हैं उसे, पलान से अटैच कर देते हैं। राच, <laughs> ये तो कहते हैं ना कि, कि कोई सुथरा सा राच लेके आई हो, तो राच मतलब औजार होता है भैया। कुंजी, कुंजी क्या होता है सर? कुंजी है ऊंट की सवारी करने के लिए उसके ऊपर रखे जाने वाला एक ढांचा। अब लक, ऊंट के ऊपर बैठने के लिए तो एक्चुअली कुछ चाहिए ना, ऐसे तो आप कैसे बैठोगे, तो एक्चुअली एक, एक प्रकार की कह दीजिए, गद्दी प्रकार से कह दीजिएगा, उसे आप कुंजी कहने वाले हो। बींड, ये क्या होता है? ऊंट को हल में जोतने के लिए प्रयोग वाला जो रस्सा होता है, हल में जोतने के लिए उस पलान से जो रस्से बांधे जाते हैं उसको आप बींड कहा करते हो। जुआ, ये तो अच्छे से जा, जा मतलब ऊंट, ऊंट से ज्यादा बैलों का अच्छे से याद पहचाना होगा, कुछ इस टाइप का इस लकड़ी का सा ढांचा सा होता है, इसको जुआ कहते हैं, जिसे दो बैलों के कंधों पे रख देते हैं, बीच में हल लगा देते हैं और वो हल को खींचते हैं फिर आगे। फाल या कुस भी कहते हैं, ये लोहे का होता है और ये फाल एक्चुअली क्या है कि मिट्टी को खोदने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। हल के अंदर एक फाल होती है, याद रखना आप लोग। ओरना, बिजाई के काम आने वाला बांस में एक उपकरण होता है। बिजाई के काम में एक, मतलब एक बांस के अंदर एक आपका ना होता है ना उपकरण जिसके अंदर बीज डाले जाते हैं, वो आपका ओरना हुआ। बीजडी, बीज डालने का थैला जो होता है, देखा होगा आप लोगों ने, ऐसे मतलब ऐसे बांका सा थैला डालते हैं, उसमें बीज रख रख के और उस ओरना में डाले जाता है। हल सोतिया, बिजाई शुरू करने के दिन का उत्सव, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आर्ट एंड कल्चर का एक बहुत महत्वपूर्ण सवाल है। बिजाई शुरू करने के दिन के उत्सव को क्या कहते हैं या किस आ, कौन सा उत्सव मनाया जाता है, तो इसका नाम रहेगा हल सोतिया। हाली, हाली तो बहुत अच्छे से पता है, हाली क्या होता है, जो हल जोतता है वही आदमी हाली कहलाता है आपका, ठीक है ना। ये तो बहुत ही साधारण सवाल भी बनता है। पंजवाल, खेत में जो पानी देता है उसको हरियाणवी बोलचाल शब्द में पंजवाल कहा करते हैं हम लोग। पाली, ये तो ये भी सुना होगा आपने, पशु चराने वाला। चिडस, चमड़े का एक पात्र जिसमें कुएं से पानी निकाला जाता था। एक एक्चुअली आप लोगों ने कई वीडियोस वगैरह में देखा होगा, इसे प्रैक्टिकली तो मैंने खैर नहीं देखा, कुछ इस टाइप का, इस टाइप का एक चमड़े का पात्र होता था जिससे रस्सी बंधी होती थी, जिससे पानी निकाला जाता था। पहले बहुत ही गहरे गहरे कुएं हुआ करते थे, तो पानी की तो वैसे बड़ी कमी हुआ करती थी पहले, और भविष्य में अब कमी हो जाएगी। आजकल खैर आपके पास में उपकरण है, इस करके इतनी ज़्यादा जो है ना वो टेंशन नहीं फील हो रही है आपको। पुली, पुली क्या होती है सर? फसल की कटाई के समय कुछ मात्र एक साथ बांधे गए पौधे जो होते हैं उनको आप लोग क्या कहने वाले हो, उनको आप लोग जो है वो पुली कहने वाले हो, ये याद रखिएगा आप लोग। दुबका, ऊंट या किसी अन्य पशु के पैरों को बांधना, वह भाग ना सके। देखा है आप लोगों ने कभी ऐसे ऊंटों के दोनों पैरों को आप लोग बांध देते थे तो उनको आप लोग क्या कहते थे, दुबका कह करते, उनको दुबका ही कहते हैं हम लोग, ठीक है। जावली, मिट्टी का पात्र होता है इसमें सामान डाला करते हैं, उसको झावली कहते हैं। और झावला क्या होता है, दूध गर्म करने का मटका या कडावनी जो होती है ना, और मिट्टी का पात्र में भाप निकलने के छोटे छोटे छेद होते हैं, उसको झावला कहते हैं। मांडना, गेरू या रंगों के दीवार पर रंग जो, जो मतलब चित्रकारी कर देते हैं ना, ऐसे थोड़े थोड़े हल्के हल्के लाल लाल से रंग से या गेरुआ रंग के, ठीक है ना, वो मांडना कहलाते हैं। कहते हैं ना बड़े मांडना मांडे है तू। साथिये, ये स्वास्तिक जो चिन्ह है जो हड़प्पा सभ्यता से मिला था उसको साथिये कहा जाता है, ठीक है। कुंडा, मिट्टी का एक पात्र जिसमें आटा गूंथा जाता है, एक्चुअली परात ही कह दीजिएगा एक प्रकार से, ठीक है। कुलड़ा, ये मिट्टी का मटका होता है जिसमें लस्सी वगैरह डालते हैं। कुलड़ी, ये थोड़ा और छोटे आकार का हो गया। सिकोरा, ये भी मिट्टी का बर्तन है। बरवा मिट्टी के बर्तन है। ये सारे मिट्टी के बर्तन है जो आपने साधारणतः सुने होंगे। सीठना शब्द क्या है? दामाद को गीत के रूप में दी जाने वाली गालियां, ये सीठना होता है, ठीक है ना। दामाद जो आता है उसको गालियां दी जाती है, लेकिन थोड़ा कहते हैं इज्जत से बेइज्जती की जाती है, तो मतलब सीधा तो गालियां दे कैसे उसको, इज्जत से बेइज्जती जो की जाती है उसको सीठना। ये मेरे हिसाब से लड़कियों को याद आ गया होगा, ठीक है ना। वो ऐसे वाले गीत होते हैं ना, उ, वी, उ, ऐसे करते रहते हैं, वो सीखना ही है आपका। खोड़िया ये एक नृत्य है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। बटेऊ तो जानते ही हो आप लोग, ठीक है ना, दामाद होता है। लनीहार, दुल्हन को लेने आया मेहमान लनीहार कहलाते हैं। एक्चुअली क्या होता है कि दूल्हा तो आया है, बटेऊ तो आया ही आया, साथ में दो चार स्टेपनी साथ में लेके आता है वो, तो वो लनीहार ही है सारे के सारे। बाधन, ये क्या होता है? ऊँट, बैलगाड़ी, ट्रैक्टर, ट्राली, इसमें लादे गए सामान या उस सामान को बांधने के लिए, देखा होगा आपने ट्राली के ऊपर ऐसे रस्से से बाँध देते हैं, तिरपाल वगैरह बिछा के, उसको बांधन कहते हैं हम लोग। सांकड़ अच्छे से जानते होगे, दरवाजे की कुंडी कह लो, भैंस को बांधने के लिए कह लो। चूरमा बहुत अच्छे से पता होगा, लापसी बहुत अच्छे से पता होगी, मतलब ये गेहूँ का मतलब सब सबसे पहले हमारी जो कनक काटते हैं, कनक को मतलब एक दलिया सा बना के उसकी लापसी बनाते हैं, ये तो आज भी बनती है गाँव में, तो अगर आप, आप संबंध रखते हो तो। पांत या सीरा, आटे को भून के एक मीठा डाल के बनाया गया पांतला, ठीक है ना। कसार भी कुछ ऐसा ही होता है आपका, ठीक है ना। तो ये लगभग एक जैसे हैं, थोड़ा थोड़ा आप उसमें चेंज करते रहते हैं। आ, सत्तू, भुने हुए जौ का आटा सत्तू कहलाता है, ठीक है ना, ये भी सुना होगा शायद आप लोगों ने। आ, बीजना पंखी, ये बीजना पता है ना, हाथ से छोटा पंखा होता है वो वाला। टोकनी जानते होंगे, पित्तल का घड़ा। जाल, मिट्टी के घड़े से आ, मिट्टी का घड़े से बड़े आकार का थोड़ा सा बर्तन होता है ना आपका, मतलब घड़ा है, घड़े से थोड़ा सा बड़ा है, उसको मोण या झाल कह देते हैं। सुराही, इसकी गर्दन बड़ी लंबी होती है ऐसे पतली सी, ठीक है ना। झज्जर में ये बहुत ज्यादा फेमस है, झज्जरी कहते हैं इसे। गिरडी, गिरडी क्या है? पत्थर का गोल आकार का एक उपकरण जो गाही में काम आने वाला आपका होता है, ठीक है ना, पत्थर के गोल आकार का होता है यंत्र, उसके अंदर। रहट, बैलों की मदद से कुएँ से पानी निकालने का एक यंत्र जो होता है वो आपका रहट कहलाता है। धोरा या धाना, खेतों में पानी बहाने का नाला जो होता है वो धोरा या धाना है। सरकंडा या झुंडा या झुंड, एक प्रकार का पौधा जिसके तने या पत्ते छप्पर आदि बनाने के काम में आते हैं। छाज, सरकंडे के ऊपरी हिस्से तुलिया से बना एक पात्र जो अनाज साफ करने के लिए। छाज तो आप लोगों को पता होगा ना, सरकंडे आजकल लोहे का इस्तेमाल करने लग गए हम लोग थोड़े, ठीक है। छालनी, ये तो पता ही है ना, लोहे से बना हुआ पात्र जो छानने के काम आता है। चाकी पता है, आटा पीसने के लिए। किला क्या होता है सर? हाथ से चलने वाली चक्की का धुरा है, उसको आप लोग किला कहते हो। मानी, हाथ चक्की के ऊपर पाट में लगने वाली लकड़ी का टुकड़ा होता है ना, जो किले पे टिकता है, उसको मानी कहते हैं। गरंड, हाथ चक्की का घेरा होता है जो आटा, जो पिसा हुआ आटा जो है उस पर गिरता रहता है। छिक्का, घी, दूध या रोटी रखने का ये रस्सी का जाला होता है, और पशुओं के मुँह पे लगने वाले जले को भी छिक्का कहा करते हैं, ठीक है ना। तो आपने ना छिक्का रख देते हैं ताकि पशुओं के, पशु मतलब जैसे बैल को आप लोगों ने देखा होगा खेत में हल जोतने से पहले, ठीक है ना, तो ये छिक्का लगाते हैं। रास, ऊंट की लगाम रास होती है, ठीक है ना। हाथ हथेली, तो हथेली तो पता ही है। चाक पता, लकड़ी का बना हुआ गोल चक्का जिसपे रस्सी चढ़ाकर कुएं से पानी निकाला जाता है। नोट, मिट्टी के मटके आदि बर्तन का यंत्र जो है वो चाक कहलाता है, नोट भी कहलाता है। एक और पढ़ लीजिएगा, कहोड़ के बारे में, ऐसी लकड़ी है जो दो हिस्सों में बंट जाती है जिस पर चाक लगा के कुएं से पानी निकाला जाता है भैया। ढाणा, कुएं से चिडस से पानी निकालकर जिस होद में डाला जाता है वो ढाणा होता है। खेल, पशुओं के पानी पीने की होद को खेल कहते हैं, ध्यान रखना। गुण क्या होता है, कुएं से पानी खींचते समय ऊंट या बैल जैसे गड्ढे में जाते हैं। मंडासा बहुत अच्छे से पता है, कुएं के ऊपरी हिस्से के जो बनाई गई दीवार होती है वो मंडासा कहलाती है। बिटोड़ा तो पता ही है और पराली भी पता है आप लोगों को। कडबी ये थोड़ा कम सुना होगा। बाजरे या जवार के पौधों का भूसा होता है उसको कडबी कहते हैं। तूड़ी पता है आपको। नलाई ये भी पता है, फसल उगा के खरपतवार निकालना ये नलाई या नलाव कहलाता है। तो चलिए यही इंपॉर्टेंट आपके कुछ वर्ड्स थे जो आप लोगों को मैंने बताए, होपफुली आपको समझ में आए होंगे, इंटरेस्टिंग भी थे, आपको आते भी होंगे। ये बस एक बार थोड़ा सा रिवीजन मैंने करवाना था, HARYANA CULTURE से संबंधित ये कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड थे, समझ में आए, अच्छा लगा तो कमेंट करके बताइएगा, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you.